हेलो बेटा, good morning, good afternoon, good evening. कैसे हो आप सभी लोग? तो चलिए आपकी एग्जाम चालू हो चुकी है। मैं अपनी तरफ से आपको बेस्ट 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 विशेष देना चाहूँगा। ऑल द बेस्ट। एग्जाम के, अ, पेपर बहुत अच्छे से लिखना, कॉन्फिडेंटली लिखना, और जब तक एग्जाम का लास्ट पेपर का लास्ट वर्ड नहीं लिखते हो तब तक हिम्मत बिल्कुल नहीं हारना है। आपको बहुत अच्छे से पेपर लिख के आना है, जो भी आता है बिंदास लिख के आना है। और एक बात का आपको जरूर ख्याल रखना है कि जैसे आप पेपर दे के आते हो आपको उसके ऊपर बिल्कुल भी डिस्कशन नहीं करना है, ना उसके मार्क्स कैलकुलेट करना है, ना उसके बारे में सोचना है। आपको इमीडिएटली नेक्स्ट पेपर पे फोकस करना है और नेक्स्ट पेपर की पूरी अच्छे से तैयारी और पढ़ाई चालू कर देना है। जितना भी आपके पास टाइम हो उतने टाइम पीरियड में आपको जो है यहाँ पे नेक्स्ट पेपर की तैयारी करना है। No doubt one day before exam में आपकी प्रिपरेशन कैसी होगी उसके वीडियो मैं इमीडिएटली अपलोड कर दूंगा एक दो दिन में। और आज मैं बेटा यहाँ पे जो है क्यूआरएमपी स्कीम पे एक फास्ट और इम्पोर्ट फास्ट में रिवीजन करवाना चाहूँगा। जैसे आपने अमेंडमेंट में देखा होगा दो ढाई घंटे का लेक्चर है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे कुछ ही मिनटों में फटाफट अच्छे से रिवाइज कर देता हूँ। उस, अ, एक मैंने समरी चार्ट बनाया है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन कॉलम में Telegram channel पे मिल जाएगी। ये Telegram channel आपको ज्वाइन करना है। तो एक समरी चार्ट मैंने क्यूआरएमपी स्कीम का बनाया और बहुत अच्छे से उसको रिवाइज किया है। तो चलिए यहाँ पे चलिए दोस्तों, ये सेशन में मैं एक इंपॉर्टेंट रिवीजन आपकी करवाने वाला हूँ और वह है क्यूआरएमपी स्कीम पे, जो एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस बार की अमेंडमेंट्स भी है और आपको इसके ऊपर क्वेश्चंस भी पूछे जा सकते हैं। तो फटाफट कुछ ही मिनटों में हम ये पूरा स्कीम बहुत अच्छे से रिवाइज करेंगे और नो डाउट एग्जाम में इसके ऊपर अगर कोई भी सवाल या क्वेश्चन पूछा जाए तो आप इजीली उसको सॉल्व कर पाओगे। तो आर यू रेडी? चलिए क्यूआरएमपी स्कीम। क्यूआरएमपी स्कीम यहाँ ये जो है quarterly return and monthly payment scheme है। ये जो लागू की गई है ये फर्स्ट जनवरी 2021 के लिए लागू किया गया है। थोड़ा हम हिस्ट्री समझ लेते हैं। यहाँ पे क्वार्टरली पेमेंट स्कीम जो है 2019 में गवर्नमेंट ने लाई थी। पुरानी प्रोविजन कुछ ऐसी थी कि अगर आपका एग्रीगेट टर्नओवर डेढ़ करोड़ से नीचे हो तो आपको क्वार्टरली पेमेंट, क्वार्टरली रिटर्न और क्वार्टरली जीएसटीआर वन फैसिलिटी मिलती थी। इसमें क्या होता था, जस्ट आपको आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि इसमें जो सब, जो पुरानी स्कीम थी, पुरानी स्कीम में जो सप्लायर है, सप्लायर को क्वार्टरली पेमेंट करना पड़ता था, वो फैसिलिटी मिली थी स्मॉल सप्लायर्स के लिए। उसके बाद उसको जीएसटीआर वन भी क्वार्टरली पेमेंट फैसिलिटी था और जीएसटीआर थ्री भी, भी क्वार्टरली पेमेंट में था ना। अगर कोई सप्लायर यहाँ पे, अ, क्वार्टरली पेमेंट ऑप्शन ले रहा है तो वो अपना डेटा जीएसटीआर वन में क्वार्टरली बेसिस पे अपडेट करता था।
नाउ जब तक डेटा GSTR 1 में अपडेट नहीं होता है तब तक रिसिपिएंट को क्रेडिट नहीं मिलते हैं, ये आपको पता है। अदरवाइज रूल 36 के हिसाब से जो डेटा रिपोर्टेड नहीं है उसमें सिर्फ 5% का ही क्रेडिट मिलता है। तो ऐसे सिचुएशन में अगर ये डेटा GSTR 1 में क्वार्टरली बेसिस पे दे रहा है तो वो केस में रिसिपिएंट को भी क्वार्टरली बेसिस पे ही क्रेडिट मिलते थे। इसके ड्रॉबैक क्या थे? इसका ड्रॉबैक मेन ये था कि रिसिपिएंट अगर मंथली स्कीम में, क्योंकि वो नहीं लेना चाहता है क्वार्टरली, या फिर उसका एग्रीगेट टर्नओवर पुराने प्रोविजन के हिसाब से 1.5 करोड़ के ऊपर होगा तो वो मंथली स्कीम में था और उसने इस सप्लायर से गुड्स बाय किया होगा या सर्विसेज बाय की होगी, तो वो सिचुएशन में इवन दो उसने इस मंथ में परचेस किया, अपना टैक्स इस मंथ में दे रहा है रिसिपिएंट, लेकिन उसको क्रेडिट सेम मंथ में मिलने में बड़ी मुश्किल होती थी, मिलता ही नहीं था और यहाँ पे उसको 3 महीने बाद उसका क्रेडिट मिलता था। इसलिए सभी बड़ी इंडस्ट्रीज ओके अपने छोटे सप्लायर को ये कह रही थी कि नहीं, आप क्वार्टरली पेमेंट ना करें, क्वार्टरली रिटर्न ना दे, आप मंथली में लो तो हमारे लिए क्रेडिट लेना आसान होगा। यानी जो क्वार्टरली यहाँ पे बेनिफिट दिए गए थे स्मॉल बिजनेसमैन को, ओके, उनको यहाँ बहुत दिक्कतें जा रही थी क्योंकि वो क्रेडिट पास ऑन नहीं कर पा रहे थे। इसी बात को ध्यान में रखते हुए बहुत सारे बदलाव किए गए और 1 जनवरी 2021 से ये नई स्कीम लाएगी। साथ साथ में दूसरा एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चेंज उन्होंने क्या किया, दूसरा चेंज उन्होंने ये किया कि पहले जो था, जो र-, अ, यहाँ पे क्वार्टरली स्कीम के लिए ऑप्ट कर रहा है, अ, तो वो केस में वो पेमेंट भी क्वार्टरली बेसिस पे करता था, यानी गवर्नमेंट को उन लोगों से पेमेंट जो है क्वार्टर होने के बाद आ रहा है, गवर्नमेंट का भी पैसा यहाँ पे ब्लॉक हो रहा है। तो वो सिचुएशन में अब यहाँ गवर्नमेंट ने चेंज क्या किया, गवर्नमेंट ने चेंज किया कि भाई आप इवन दो डेटा रिटर्न आप क्वार्टरली बेसिस पे दोगे, GSTR 1 क्वार्टरली बेसिस पे दोगे, लेकिन पेमेंट जो है आप मंथली बेसिस पे करोगे। नाउ इसके ये दो मेन इंपॉर्टेंट चेंजेस QRMP स्कीम में किए गए और ये जो मेन चेंजेस किए गए इस चेंजेस को आपको बहुत अच्छे से समझना है। ओके, तो यहाँ पे देखिएगा, सॉरी बेटा कुछ प्रॉब्लम हो गया था। तो अब इस स्कीम को, अ, न्यू QRMP स्कीम को समझना है तो आपको ये दो चीजें अलग-अलग समझ लेनी पड़ेगी। पहला तो आप आउटवर्ड सप्लाई की डिटेल्स किस तरह से दोगे इस स्कीम के तहत और पेमेंट किस तरह से करोगे और उसकी इंटरेस्ट लायबिलिटी। तो चलिए पहला लेता हूं आउटवर्ड सप्लाई का, यहाँ पे डिटेल्स आप कैसे दोगे। रिटर्न तो आपको क्वार्टरली देना है, वो फिक्स है। स्पेशली हम बात करेंगे आउटवर्ड सप्लाई की। अ, एक एग्जांपल लेते हैं कि आप QRMP स्कीम ऑप्ट नहीं कर रहे हो या फिर आपको एक QRMP स्कीम नहीं मिल सकती है क्योंकि उसकी टर्नओवर लिमिट से ज्यादा आपका टर्नओवर है। तो ऐसे केस में नॉर्मली क्या होता है कि आप मंथली बेसिस पे अपना आउटवर्ड सप्लाई का डिटेल्स देते हो और वो GSTR 1 में देते हो। नेक्स्ट मंथ के 11 के डेट तक आप अपना GSTR 1 का पूरा डिटेल्स देते हो। ले, और ये GSTR 1 की डिटेल्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि स्पेशली B2B के केस में आपके GSTR 1 के डिटेल्स पे ही वो, अ, सिस्टम में डेटा रिपोर्ट होता है और आगे GSTR टू ए में रेसिपिएंट के अपडेट होता है और उसको क्रेडिट मिलता है। लेकिन अब यहाँ पे क्वार्टरली स्कीम में ये आउटवर्ड सप्लाई का जो आपको डेटा देना है कुछ अलग तरह से देना है। गवर्नमेंट ने यहाँ पे कुछ फैसिलिटी लाई है। सबसे पहले तो ये नई स्कीम कौन ऑप्ट कर सकता है, उसकी बेसिक दो कंडीशन है। एक, ये उनको लागू होगी जो G S T R three B यानी रिटर्न G S T R three B में मंथली बेसिस पे या क्वार्टरली बेसिस पे देते हैं, ये उनको ही लागू होगी। मतलब O I D A R, T D S T C S का रजिस्ट्रेशन, एन आर टी पी, ऐसे कुछ लोग हैं जिनको G S T R three B देने की जरूरत नहीं है, तो उनको ये स्कीम लागू नहीं होगी। दूसरा एंड वेरी इंपॉर्टेंट, आपका एग्रीगेट एनुअल टर्नओवर, ध्यान सुनिएगा यहाँ वर्ड थोड़ा अलग है, aggregate annual turnover up to 5 crore in preceding financial होना चाहिए, तो आप ये स्कीम के लिए ऑप्ट कर सकते हो। अब आपका एक सवाल आ सकता है, सर एग्रीगेट एनुअल टर्नओवर और एग्रीगेट, अ, टर्नओवर में क्या कोई डिफरेंस है? तो यहाँ थोड़ा सा डिफरेंस है, उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, ठीक है। तो अगर आप ये दोनों कंडीशंस फुलफिल कर सकते हो तो आप क्यूआरएमपी स्कीम के लिए ऑप्ट करोगे। नाउ अगर आप क्यूआरएमपी स्कीम के लिए ऑप्ट करते हो तो आप स्पेशली आउटवर्ड सप्लाई का स्टेटमेंट कैसे दोगे? तो आउटवर्ड सप्लाई का स्टेटमेंट आप G S T R one में यहाँ पे क्वार्टरली बेसिस पे दोगे। पहला, पहला पॉइंट तो समझ लो, G S T R one आप क्वार्टरली बेसिस पे ही दोगे, रिटर्न में तो नो डाउट ऑब्वियस है कि आप वो भी क्वार्टरली बेसिस पे दोगे। लेकिन अब जो पुराना प्रॉब्लम था कि क्रेडिट कैसे पास ऑन किया जाएगा, यानी सप्लायर को अगर डेटा अपडेट करना है और अपने रिसिपिएंट को सेम मंथ में क्रेडिट पास ऑन करना है तो कैसे पास ऑन करेगा, उसके लिए उन्होंने एक नया यहाँ पे, अ, यूटिलिटी लाया और वो है इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी, जिसे मैं आई एफ एफ कहूँगा। मतलब क्या? मतलब ये जो सप्लायर है मंथली बेसिस पे ये यूटिलिटी कॉमन पोर्टल से डाउनलोड करके उसमें डेटा अपलोड कर सकता है। नाउ आई एफ एफ में डेटा अपलोड करना क्या मैंडेटरी है? नाउ इस ये सवाल को मैं दूसरे ढंग से पूछता हूं कि सर क्या ये मंथली बेसिस पे आई एफ एफ देना कंपलसरी है? नहीं। अगर आप यहाँ पे डेटा क्वार्टरली बेसिस पे डायरेक्ट G S T R one में देना चाहो इस स्कीम के तहत तो आप दे सकते हो, गवर्नमेंट को कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आपको अपने रिसिपिएंट को खुश करना है, सेम मंथ में क्रेडिट पास ऑन करना है, तो आप आई एफ एफ की यूटिलिटी यूज कर सकते हो और इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी में अपना डेटा अपलोड कर सकते हो। नाउ दूसरा क्वेश्चन, यहाँ पे इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी जो आप मंथली बेसिस पे डेटा अपलोड करोगे, ये data only B to B transaction का होगा, मतलब बी टू सी नहीं, ओनली बी टू बी इनवॉइसेस का होगा, ओनली बी टू बी इनवॉइसेस इसमें अपलोड किए जाएंगे। Let's take example month 1 April, तो अप्रैल का आप ओके, अगले महीने के 13 तारीख तक यानी 13 मई तक आप जो है इसका आई एफ एफ में डेटा अपलोड कर, कर पाओगे। नाउ अब मेरे इस मंथ के ट्रांजैक्शन, एक तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, इस मंथ के ट्रांजैक्शन जो है मेरे बी टू बी के यहाँ पे 15 इनवॉइसेस है, तो क्या कंपल्सरीली मुझे बी टू बी के सारे 15 इनवॉइसेस अपलोड करने पड़ेंगे आईएफएफ में? नहीं, ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है। अगर आपको अपने 5 ही रिसिपिएंट को 5 ऐसे इनवॉइसेस है जिसका ही क्रेडिट पास ऑन करना है अभी, तो आप ओनली 5 इनवॉइसेस ही अपलोड कर दो, बात खत्म, उनको क्रेडिट पास ऑन हो जाएंगे। बाकी बी टू बी इनवॉइसेस की डिटेल्स आपको क्वार्टरली जीएसटीआर 1 में दिया तो भी चलेगा। Now next most important restriction government ने इसके ऊपर क्या लाया हुआ है, वो रिस्ट्रिक्शन ये लाया हुआ है कि आप आईएफएफ में ओनली अप टू वैल्यू 50 लैक्स, ध्यान सुनिएगा, ओनली अप टू वैल्यू 50 लैक्स तक के ही इनवॉइस अपलोड कर सकते हो। नाउ लेट्स टेक एग्जांपल, आपके 15 इनवॉइसेस है और 15 इनवॉइसेस की टोटल वैल्यू यहाँ पे 70 लैक्स है, तो आप पूरे के पूरे अपलोड करना चाहते हो पर नहीं कर सकते। वो 70 लैक्स में से 50 लाख तक के इनवॉइसेस आपको सिलेक्ट करने पड़ेंगे। जो कस्टमर बहुत, अ, यहाँ पे इमीडिएट बेसिस पे क्रेडिट मांग रहे हैं या जिसको आपको पास ऑन करना है, ऐसे 50 लैक्स तक के वैल्यू के ही इनवॉइस आप सिलेक्ट कर सकते हैं और आईएफएफ में आप सबमिट कर पाओगे। बाकी बचे हुए इनवॉइसेस आप नहीं सबमिट कर पाओगे, मतलब वो बचे हुए इनवॉइसेस के रिसिपिएंट नाराज हो सकते हैं अगर उनको सेम मंथ में क्रेडिट नहीं मिला तो। पर क्या करें, गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्शन डाला हुआ है, ये समझ लो अनड्यू हार्डशिप है, इसका कोई यहाँ पे दूसरा ऑप्शन नहीं है। तो 50 लैक्स तक की वैल्यू के ही इनवॉइसेस आप अपलोड कर सकते हो। दूसरा उन्होंने ये कहा है सीडीएन, सीडीएन मतलब क्रेडिट नोट डेबिट नोट भी आप इसमें अपडेट कर सकते हो आईएफएफ में। नाउ सेम आपको प्रोसेस मंथ टू की फॉलो करना पड़ेगा। और ये आईएफएफ आप कब सबमिट करोगे, तो अगले महीने के 13 तक आप ये अपलोड कर सकते हो, यानी फर्स्ट टू 13 तक ऑफ सब्सिक्वेंट मंथ आप कॉमन पोर्टल पे, ध्यान सुनिएगा, आप कॉमन पोर्टल पे अपलोड कर सकते हो। और होगा क्या बेटा, जैसे ही आपने आईएफएफ अपलोड कर दिया, उसमें इनवॉइसेस बी टू बी के जो क्रेडिट पास ऑन करना था कर दिया, तो आगे रिसिपिएंट के एक नया यहाँ पे फॉर्म जीएसटीआर टू बी, जैसे जीएसटीआर टू ए बनता था लेजर, वैसे यहाँ पे GSTR two B auto update form बनेगा, उसके कॉमन पोर्टल पे ही रहेगा। और वो टू बी में 13 तारीख को आईएफएफ आ गया, 14 को जो है यहाँ अपडेट हो जाएगा क्रेडिट, और ये टू बी के बेस पे रिसिपिएंट अपना क्रेडिट ले सकता है। साथ साथ में ये डेटा टू ए में भी अपडेट किया जाता है, ठीक है, वो ऑटो अपडेट होता है। नाउ नेक्स्ट बेटा, मंथ 3, ये बड़ा इंपॉर्टेंट मंथ है। ओके, मंथ 3 क्या है? सबसे पहला क्वेश्चन, सर आईएफएफ तीनों मंथ के होते हैं या ओनली पहले दो मंथ के होते हैं? आईएफएफ ये जो है पहले दो मंथ के ही होते हैं। हाँ, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मेरा छूट गया, वो बताना चाहूंगा, और वो ये है यहाँ पे, सॉरी बेटा, वो आईएफएफ जो है पहले दो मंथ की हो गए। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आपने डिसीजन लिया कि मंथ 1, लेट्स टेक एग्जांपल अप्रैल, अप्रैल के आपको 5 ही इनवॉइसेस अपलोड करने हैं, आई रिपीट, अप्रैल के आपको 5 ही इनवॉइसेस अपलोड करने हैं।
सॉरी बेटा, अब आता है मंथ थ्री। अब पहला सवाल आपका आ सकता है कि सर मंथ थ्री का आउटवर्ड सप्लाई की डिटेल क्या हम आईएफएफ में देंगे? कोई जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको अब डायरेक्ट जीएसटीआर वन देना है, तो जैसे ही आपका क्वार्टर एंड हो जाएगा आपको जीएसटीआर वन भी थर्टीन को देना पड़ेगा और मंथ थ्री का जो भी आउटवर्ड सप्लाई का डिटेल है वो आउटवर्ड सप्लाई का डिटेल आपको डायरेक्टली जीएसटीआर वन में देना है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, सर जो हम यहाँ पे क्वार्टरली जीएसटीआर वन देंगे उसमें मंथ वन और मंथ टू का जो डेटा हमने आईएफएफ में ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, क्या वो डेटा फिर से जीएसटीआर वन में देना पड़ेगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। कोई यहाँ डेटा रिपीटेशन नहीं होगा। यानी जो ऑलरेडी इनवॉइसेस बी टू बी आपने आईएफएफ में अपलोड कर दिए वो फिर से जीएसटीआर वन में देने की कोई भी जरूरत नहीं है। तो मंथ थ्री के इस ऑप्शन को हम ध्यान से समझ लेते हैं। Whether uploaded B to B invoices या credit debit note of month one और टू इन आईएफएफ। ओके, यानी आपने आईएफएफ में अपलोड कर दिया, यस, और आंसर इज नो। अब पहला हम आंसर लेते हैं यस, कि यस बी टू बी इनवॉइसेस का डेटा आपने अपलोड कर दिया आईएफएफ में, तो आपको जो है जीएसटीआर वन में ओनली मंथ थ्री का बी टू बी देना पड़ेगा, मंथ थ्री का बी टू बी देना पड़ेगा, plus plus okay B to C की डिटेल्स आपको देनी पड़ेगी फॉर ऑल थ्री मंथ्स। ये लिखना तो लिख सकते हो, for all three months B to C की डिटेल्स आपको देनी पड़ेगी। ओके, यहाँ लेकिन अगर आपने मंथ वन और मंथ टू का कोई बी टू बी का डेटा आईएफएफ में नहीं दिया, लेट्स टेक एग्जांपल आपके फिफ्टीन इनवॉइसेस थे और फिफ्टीन में से आपने सिर्फ पहले मंथ में फाइव इनवॉइसेस अपलोड किए, सेकंड मंथ में कुछ B to B invoices upload किए, तो वो सिचुएशन में जो भी आपका बी टू बी का डेटा है वो pending data month one, month two plus month three का सारा डेटा आपको जीएसटीआर वन में अपडेट करना पड़ेगा, सो दैट आपके सारे क्रेडिट बी टू बी के पास ऑन हो जाए। प्लस बी टू सी का डेटा आईएफएफ में नहीं होता है, इसलिए तीनों मंथ का बी टू सी का डेटा आपको अपडेट करना पड़ेगा, वो इनवॉइस वाइज नहीं होता है, वो टोटल अमाउंट पे आपने अपडेट किया तो भी चलेगा। और नाउ आप जैसे क्वार्टर खत्म हो जाएगा तो ये जीएसटीआर वन आप थर्टीन तक दे सकते हो इस स्कीम के तहत। Very important. Okay, monthly scheme में जीएसटीआर वन आप इलेवन को देते हो और क्यूआरएमपी स्कीम में आप जीएसटीआर वन जो हो वो थर्टीन को दोगे, ठीक है। तो इस तरह से आप अपना आउटवर्ड सप्लाई की डिटेल्स यहाँ पे दे सकते हो। नाउ मोस्ट इंपॉर्टेंट, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको यहाँ याद रखना जरूरी है जब आप आउटवर्ड सप्लाई का डिटेल्स दे रहे हो और क्यूआरएमपी स्कीम ऑप्ट कर रहे हो। पहला, aggregate annual turnover for preceding financial year up to five crore जो कंडीशन डाली हुई है, क्योंकि इन्हीं लोगों को क्यूआरएमपी स्कीम मिलती है। ये एनुअल, एग्रीगेट एनुअल टर्नओवर जो है इसमें जो डेटा आपने पिछले साल रिटर्न में दिया गया उसी डेटा के बेस पे कैलकुलेट होगा। मतलब अगर पिछले साल अगर आप कोई, अ, टर्नओवर, अ, रिटर्न में देना भूल गए होगे तो वो कंसीडर नहीं होगा। इसलिए एग्रीगेट टर्नओवर और एग्रीगेट एनुअल टर्नओवर में डिफरेंस है।
एग्रीगेट टर्नओवर मतलब जो भी एक्चुअल बेसिस पे आपका डेटा था, ओके, फिर आपने डिक्लेयर किया हो या नहीं किया हो वो भी लिया जाएगा। लेकिन यहाँ एग्रीगेट एनुअल टर्नओवर मतलब जो भी आपने ओनली डिक्लेयर किया है आपके रिटर्न में, वो ही डेटा के बेस पे 5 करोड़ का कैलकुलेशन होगा। अगर कुछ डेटा पिछले साल आप डिक्लेयर करना भूल गए तो वो नहीं लिया जाएगा, ओनली डिक्लेयर बेसिस पे लिया जाएगा। उसके बाद में बेटा यहाँ पे ठीक है, कैमरे में कोई प्रॉब्लम आ रहा है, मैं कंटिन्यू करता हूँ। उसके बाद में बेटा यहाँ पे वैल्यू ऑफ सप्लाई, जैसे मैंने पहले ही बताया था, पर मंथ आप 50 लाख तक की ही वैल्यू उसमें डिक्लेयर कर सकते हो। 13 को आपको आपको आईएफएफ देना पड़ेगा। अब एक इंपॉर्टेंट बात बता दूं, समझ लो अप्रैल का आप 13 मई को आईएफएफ दे दिया, उसमें सिर्फ 5 इनवॉइसेस आपने डिक्लेयर किए, फिर आपको ख्याल में आया कि अरे यार अप्रैल के और 2 इनवॉइसेस आपको डिक्लेयर करना था, अब नहीं कर सकते। जो आपने 13 तक डेटा दे दिया वो फाइनल हो गया उस मंथ का। अब बचे हुआ डेटा ओनली GSTR 1 यानी क्वार्टर खत्म होने के बाद ही GSTR 1 में अपडेट होगा और रिसिपिएंट को क्रेडिट मिलेगा। नेक्स्ट पॉइंट, ओके, ये details of IFF not required to be given again in GSTR 1, मतलब जो आपने आईएफएफ में ऑलरेडी दे दिया वो फिर से GSTR 1 में अपडेट करने की जरूरत नहीं है। Next, where QRMP option has been exercise once they shall continue unless registered person revise the said option. मतलब क्या, आपने एक बार QRMP option ले लिया तो फिर वो कंटिन्यू रहेगा जब तक आप उससे एग्जिट नहीं लेते हो। एग्जिट लेने की प्रोसेस भी यही कि आपको इंटीमेट करना पड़ता है। Now it is further clarified that the option to avail QRMP scheme is GSTN wise. मतलब ये हुआ यहाँ पे कि आपके deemed distinct person concept same PAN के अंदर समझ लो 30 ब्रांचेस है, तो आप ब्रांच वाइज डिसाइड कर सकते हैं कि आप यहाँ पे QRMP scheme लोगे या नहीं लोगे। पर आप जब एग्रीगेट एनुअल टर्नओवर निकालोगे तो all over India PAN basis पे ही निकालोगे, लेकिन आ, वो all over India PAN basis का आपका एग्रीगेट टर्नओवर 5 करोड़ के नीचे होगा तो फिर आप ब्रांच वाइज डिसाइड कर सकते हैं कि QRMP scheme ये ब्रांच का लेना है या ये ब्रांच का लेना है या ये ब्रांच का लेना है। नाउ लास्ट पॉइंट, ऐसा हो सकता है कि अंडर सेम पैन कुछ ब्रांचेस के लिए आपका QRMP scheme है और कुछ ब्रांच के लिए आपका मंथली स्कीम है। तो ये हमने देखा आउटवर्ड सप्लाई का स्टेटमेंट का डिटेल्स। नाउ नेक्स्ट बेटा यहाँ पे monthly payment and interest liability. QRMP scheme जो भी रजिस्टर्ड पर्सन ऑप्ट कर रहा है वो payment of tax monthly basis पे ही देगा, लेकिन अपनी सारी डिटेल्स GSTR 3 में क्वार्टरली बेसिस पे देगा। नाउ अब आप ये मंथली पेमेंट कैसे होगा पहले इसको समझ लेते हैं। जो भी सप्लाई आपने फर्स्ट मंथ में किया होगा, अप्रैल लेते हैं, तो जो भी सप्लाई किया होगा B to B supply plus B to C supply, इसका पेमेंट आपको अगले महीने के ट्वेंटी फिफ्थ को देना पड़ेगा। मतलब ये हुआ कि अब आपकी पेमेंट की ड्यू डेट QRMP scheme में आ चुकी है। जनरली हमने क्या पढ़ा था, हमने ये पढ़ा था कि जीएसटी में पेमेंट की ड्यू डेट नहीं होती है, जो रिटर्न की डेट होती है वही आपका पेमेंट का डेट होता है, क्योंकि पेमेंट के बिना रिटर्न अपलोड नहीं हो सकता है। मंथली स्कीम में आज भी वही है, मतलब अगर आप मंथली क्यूआरएमपी नहीं ले रहे हो तो आपको मंथली टैक्स देना है और रिटर्न का डेट है ट्वेंटी ऑफ नेक्स्ट मंथ, तब तक आपको पे कर देना है। लेकिन क्यूआरएमपी स्कीम में पहले दो महीने के लिए अप्रैल और मई या क्वार्टर के पहले कोई भी दो मंथ होगा उसका पेमेंट की ड्यू डेट आ जाएगी अगले महीने की 25 तारीख। नेक्स्ट, आपने अप्रैल में जितना भी सप्लाई किया होगा बी टू बी और बी टू सी सबका टैक्स आपको असेस करना पड़ेगा। असेस करने के लिए आपको दो मेथड दी गई है, जो दो मेथड आगे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। इस मेथड से जो आपने एक्चुअल सप्लाई किया है उस सप्लाई का टैक्स आपको अगले महीने के 25 तारीख को करना पड़ेगा। जैसे अप्रैल का पेमेंट आपको ट्वेंटी फिफ्थ मई को करना है और या मई का पेमेंट आपको ट्वेंटी फिफ्थ जून को करना है। नाउ अगर आपने ये ट्वेंटी फिफ्थ को नीचे दिए गए मेथड से जो टैक्स आप असेस करोगे वो पेमेंट नहीं किया तो आपको इंटरेस्ट लायबिलिटी चालू हो जाएगी और वो ट्वेंटी सिक्स से चालू हो जाएगी। जैसे अप्रैल तो आपको नहीं दिया तो ट्वेंटी सिक्स से, मई तो ट्वेंटी सिक्स जून से चालू हो जाएगी, ठीक है, और वो इंटरेस्ट आपको एटीन परसेंट पर एनम से पे करना पड़ेगा। नाउ नेक्स्ट, जून का, जून का पेमेंट का ड्यू डेट नहीं है। जून, जून का हमारा जनरल कंसेप्ट है, जो भी सप्लाई आप जून में करोगे उसका टैक्स आपको जो है रिटर्न की जो डेट आएगी क्वार्टरली रिटर्न की, नाउ क्वार्टरली रिटर्न की दो डेट्स दी है, एक ट्वेंटी सेकेंड और एक ट्वेंटी फोर्थ। ये स्पेशली क्यूआरएमपी स्कीम में दी गई है। कुछ स्टेट्स के लिए ट्वेंटी सेकेंड दिया गया है और कुछ स्टेट्स के लिए ट्वेंटी फोर्थ दिया गया है। तो जो भी रिटर्न की डेट होगी तो जून के सप्लाई का पेमेंट आपको उस डेट को करना है। चलिए, ये पेमेंट से रिलेटेड हो गया। अब आपका एक सवाल होगा, सर ऊपर जो आपने आउटवर्ड सप्लाई का डिटेल्स आईएफएफ में जो हम देते हैं और नीचे जो आपने कहा है क्यूआरएमपी स्कीम का पेमेंट, इसमें कोई कनेक्शन है? नहीं, दोनों चीजें अलग-अलग है। जो हम ये आउटवर्ड सप्लाई का स्टेटमेंट आईएफएफ में डिटेल इंफॉर्मेशन अपलोड करते हैं वो सिर्फ क्रेडिट पास ऑन करने के लिए, उससे आपका पेमेंट का कनेक्शन नहीं है। मतलब कोई अगर ये ये मानना चाहता है कि सर जितना हम आईएफएफ में अपलोड करेंगे उतना ही क्या हम ट्वेंटी फिफ्थ को पे करेंगे, बिल्कुल भी नहीं, उसका कोई कनेक्शन नहीं। मतलब मेरा ये कहना है कि लेट्स टेक एग्जांपल, अप्रैल में आपके total B to B plus B to C supply जो हुए हैं, फिफ्टीन आपके बी टू बी हुए और टेन सप्लाई आपके बी टू सी हुए। तो जो भी आपने टोटल सप्लाई किया गया, नीचे जो मेथड दी है उस मेथड से आप टैक्स, टैक्स कंप्यूट करोगे और पूरा का पूरा टैक्स आप पे करोगे अगले महीने के पच्चीस तारीख तक, ठीक है। नाउ पर यहां पे अगर आप आउटवर्ड सप्लाई का स्टेटमेंट दे रहे हो तो ये आपके मर्जी पे है, आप B two only B to B के ही इंफॉर्मेशन आईएफएफ में दोगे। सेकंड जो है, आप बी टू बी के पंद्रह इनवॉइसेस है उसमें से पांच इनवॉइसेस का ही डिटेल्स दे सकोगे, सॉरी पांच इनवॉइस का ही डिटेल्स आपको देना है तो आप दो, ये आपकी मर्जी पे रखा गया है। ओके, इसका पेमेंट से कोई कनेक्शन नहीं है।
ऐसा भी हो सकता है कि आप जो है मंथ वन और मंथ टू का कोई आईएफएफ नहीं दे रहे, क्योंकि आपको किसी को क्रेडिट पास ऑन नहीं करना है, आप पूरा डेटा जीएसटीआर वन में दे रहे हो तो वो भी चलता है, लेकिन आपको पेमेंट तो मंथली बेसिस पे करना ही पड़ेगा जो भी आपने उस मंथ में सप्लाई किया है। और ये पेमेंट नीचे दिए गए दो मेथड से आपको करना पड़ेगा, दोनों में से कोई एक मेथड आप ऑप्ट करोगे तो पेमेंट मेथड, पेमेंट मेथड में आपको पहली मेथड दी है और पहली मेथड दी है फिक्सअप मेथड और दूसरा है सेल्फ असेसमेंट मेथड। उन्होंने फिक्सअप मेथड क्यों लाएगी इसका थोड़ा बैकग्राउंड समझ लो कि यहाँ पे अगर आपको मंथली बेसिस पे टैक्स देना है और आप मंथली बेसिस पे पूरा असेसमेंट कर रहे हो खुद कि टोटल टैक्स कितना, लेस क्रेडिट कितना, नेट लायबिलिटी कितना, तो फिर क्वार्टरली स्कीम का कोई फायदा ही नहीं होगा, क्योंकि quarterly scheme small register person के लिए इसलिए लाई गई क्योंकि आपको मंथली बेसिस पे असेसमेंट की झंझट ना हो और आप जो है क्वार्टरली बेसिस पे इंफॉर्मेशन दे और मंथली बेसिस पे टैक्स दे। लेकिन अगर हम मंथली बेसिस पे एक्चुअल पर टैक्स दे रहे हैं तो हमें असेसमेंट तो करना ही पड़ेगा, हमारा टाइम तो वेस्ट हो जाएगा। इसलिए गवर्नमेंट ने कहा कि छोड़ो, यहां पे हम आपको पहली मेथड देते हैं फिक्सअप मेथड। ये मेथड बड़ी सिंपल है, आपको एक्चुअल बेसिस पे मंथली असेस करने की कोई जरूरत नहीं, वो क्वार्टर होने के बाद असेस करना, आपको एक फिक्स अमाउंट गवर्नमेंट को दे देना है। ये फिक्सअप मेथड क्या है तो बेटा ये फिक्सअप मेथड समझ लो। इसमें अगर आप, आप इस क्वार्टर स्टार्ट होने के पहले लास्ट जो क्वार्टर था, यानी आपका जो लास्ट क्वार्टर था उसमें आपकी क्यूआरएमपी स्कीम होगी या आप क्वार्टरली पेमेंट स्कीम में होगे, तो आपको जो है यहां पे अप्रैल मंथ का, यानी जो फर्स्ट मंथ रहेगा अप्रैल मंथ का टैक्स कितना देना है, तो 35% ऑफ टैक्स पेड इन कैश यानी e cash ledger in a preceding quarter. मतलब क्या, प्रीसीडिंग क्वार्टर यानी तीन महीने का जो टोटल टैक्स था जो आपने कैश लेजर से दिया, अब ये इस बात को समझ लो, जो आपने कैश लेजर से दिया मतलब ये कि क्रेडिट लेने के बाद जो नेट होगा जो कैश लेजर से दिया उसका 35% टैक्स आपको अप्रैल का देना है और वही 35% आपको मई का देना है 25 तारीख को। ठीक है, पहले दो मंथ के ही पेमेंट की लायबिलिटी मैं बता रहा हूं, जून का तो आपको एक्चुअल बेसिस पे करना पड़ेगा और वो आपको रिटर्न की ड्यू डेट तक देना पड़ेगा। डन। तो ये 35%। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि लास्ट मंथ तक मैं क्यूआरएमपी स्कीम में नहीं था और इस क्वार्टर से मैं क्यूआरएमपी स्कीम ऑप्ट कर रहा हूं, तो ऐसे केस में अगर आप लास्ट क्वार्टर में मंथली स्कीम में होगे और ये क्वार्टर में आप जो है क्यूआरएमपी स्कीम में आ रहे होगे, तो जो आपने मंथली बेसिस पे यानी लास्ट क्वार्टर का जो लास्ट मंथ होगा, ओके, लास्ट क्वार्टर का जो लास्ट मंथ होगा, तो जो मंथली बेसिस पे टैक्स दिया होगा उसका 100% टैक्स आपको अप्रैल में देना है एज वेल एज आपको मई में देना है। ओके, इस स्कीम को एग्जांपल से समझ लेते हैं। जैसे In case of, in case last return file was quarterly basis for quarter ending March, तो मार्च में आपने पूरे क्वार्टर में जनवरी टू मार्च में सीजीएसटी आपने 100 दिया, एसजीएसटी 100 दिया, आईजीएसटी 500 दिया और सेस 50 दिया। तो अब आपको इस क्वार्टर का अप्रैल का पेमेंट करते वक्त इसका 35% यानी सीजीएसटी 35, एसजीएसटी 35, आईजीएसटी 35% यानी 175 और जीएसटी कंपेंसेशन सेस यहाँ पे 17.5 इतना देना पड़ेगा और सेम अमाउंट आपको फिक्स, अ, मे बेसिस पे देना पड़ेगा। और ये जो अमाउंट है वो है जो आपने कैश लेजर से पे किया है क्रेडिट लेने के बाद। और अगर आप लास्ट क्वार्टर में मंथली बेसिस स्कीम में होगे तो आपने म-, म-, for the month of March 21 आपने पेमेंट किया है 50, 50, 50, अ, 50, 50, 80, तो आपको अप्रैल का 100% यानी अप्रैल का भी आपको 50, 50, 80 और मई का भी 50, 50, 80 आपको इस तरह से पेमेंट करना पड़ेगा। इसमें एक सवाल आ सकता है और वो ये कि सर लास्ट क्वार्टर में या लास्ट मंथ में हमारा कैश लेजर के थ्रू नील पेमेंट था क्योंकि हमारे पास एक्सेस क्रेडिट था, तो फिर इस बार आपको कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं है अप्रैल और मई में। क्यों? क्योंकि वो 35% of, uh, tax paid in cash और 100% ऑफ टैक्स पेड इन कैश वो जीरो होगा। तो ऐसे केस में आपको कुछ भी पे करने की जरूरत नहीं है। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था। अब आते हैं बेटा सेकंड मेथड, जो उन्होंने सेकंड पेमेंट मेथड दिया और वो दिया है सेल्फ असेसमेंट मेथड, जिसको हम एसएएम कहते हैं। सच कहूँ तो ये मेथड, अ, कोई इतनी अच्छी नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर ये मेथड में जा रहे हो तो फिर आप क्वार्टरली क्यों जाते हो, मंथली जा, मंथली जाना ज़्यादा बेटर रहेगा। मैं क्यों ऐसा कह रहा हूँ, देखो सेल्फ असेसमेंट मेथड में वो क्या कहते हैं, सेल्फ असेसमेंट मेथड में वो ये कहते हैं कि अप्रैल का जो आपका एक्चुअल टैक्स होगा B to B, B to C का लेस आईटीसी, और आपने खुद जो असेस किया, हमें मत बताओ, जीएसटीआर 3 भी आप हमें मत दो, आप खुद ही एक पेज का पे, पेन कागज लो, एक ब्लैंक पेपर पे लिखो कि आपका टोटल टैक्स कितना था आपके इनवॉइस के बेसिस पे, लेस आईटीसी आपको कितना लगता है, लेस आईटीसी करके जो नेट आएगा वो सेल्फ असेस करके आप ट्वेंटी फिफ्थ को पे करो, क्योंकि वो यहाँ पे फिक्सम हो या सेल्फ असेसमेंट हो, देना तो आपको मंथली बेसिस पे और ट्वेंटी फिफ्थ को ही देना है, तो आप खुद असेस करके दो। लेकिन इसका प-, यहाँ पे प्रॉब्लम बताओ क्या कि अगर ये मेथड आपको लेनी है तो फिर मैं कहूँगा क्यूआरएमपी लो ही मत, फिर आप मंथली में ही जाओ ना, क्योंकि वैसे ही सेल्फ असेस कर रहे हैं, रहा क्या बाकी, रहा आपको जीएसटीआर 3 भी रहेगा, तो फिर मंथली बेसिस पे जीएसटीआर 3 भी दो। प्रॉब्लम क्या है? हाँ इतना है कि सीए की फीस बढ़ जाएगी क्योंकि मंथली बेसिस पे आप जीएसटीआर 3 भी दे रहे हैं, तो वो सिचुएशन में वो थ्री बी बेसिस पे सीए आपको, अ, फीस चार्ज करेगा, वो बात अलग है। लेकिन हाँ आपको अगर कंप्लायंसेस नहीं करने हैं, फीस नहीं देनी है, तो आप खुद ही असेस करो और खुद के असेसमेंट के बेसिस पे आप मंथली बेसिस पे टैक्स दे सकते हो, जो नॉर्मली होगा हमारा। ये था सेल्फ असेसमेंट मेथड, जिसमें मैंने क्या कहा, इसमें मैंने ये कहा कि here tax payer can assess the tax liability, जिसमें वो आईटीसी भी ले सकता है। दोनों में डिफरेंस क्या है, यहाँ पे बेटा जो है 35% जो है आपको पूरा का पूरा पे करना पड़ता है, यहाँ आईटीसी बिल्कुल नहीं मिलता है, या 100% पूरा का पूरा पे करना पड़ता है, आईटीसी बिल्कुल भी नहीं मिलता है। लेकिन ये केस में जो आईटीसी रहेगा नेट आएगा और नेट का आपको पे करना पड़ेगा। नीचे नीचे उन्होंने क्या नील लायबिलिटी, मतलब यहाँ पे ऐसा है कि अगर आपका आईटीसी ज्यादा होगा उस मंथ का जो आपने सेल्फ असेस किया तो आप ठीक है नील पे करो, या आपके कैश लेजर में एक्सेस पैसा ऑलरेडी है जो आपको, अ, वो उतना कवर कर लेता है जो आपने सेल्फ असेस किया, तो आपको पे करने की जरूरत नहीं है फॉर मंथ वन और मंथ टू। चलिए, तो ये नीचे के पॉइंट समझे तो ठीक है, otherwise you can ignore it. तो ये था सेल्फ असेसमेंट मेथड। एक एग्जांपल से और इसको क्लैरिफाई करना चाहूंगा। और next interest liability on final assessment, क्योंकि जब आप यहां पे बाईस या चौबीस तारीख को फाइनल असेसमेंट करोगे तो फाइनल असेसमेंट के टाइम आपकी इंटरेस्ट लायबिलिटी क्या होगी, तो इंटरेस्ट लायबिलिटी पे हम स्पेशल डिस्कशन करना चाहूंगा। चलिए, तो यहां पे आते हैं case one, okay, fixum method में। फिक्सम मेथड में हमने क्या देखा था? फिक्सम मेथड में हमने ये देखा था कि भाई लास्ट क्वार्टर में अगर आपने क्वार्टरली स्कीम ली होगी तो जो भी आपका कैश पेमेंट ई कैश लेजर के थ्रू आएगा उसका थर्टी फाइव, थर्टी फाइव परसेंट हमको देना पड़ेगा। लेट्स टेक एग्जांपल, आपका लास्ट क्वार्टर का टोटल टैक्स लायबिलिटी फोर्टी होगा, माइनस आपका आईटीसी पंद्रह था, यानी आपका cash payment through e cash ledger twenty five lakhs था। तो आप फिक्सम मेथड में क्या करोगे, अप्रैल का जब पेमेंट करोगे तो एक्चुअल बेसिस अभी नहीं करना है, आपको फिक्स दे देना है। फिक्स कितना, तो ये जो कैश लेजर का ट्वेंटी फाइव, अ, लैक्स है, ट्वेंटी फाइव लैक्स का थर्टी फाइव परसेंट यानी ट्वेंटी फाइव इंटू थर्टी फाइव परसेंट कितना हुआ, तो यहाँ पे इंटू, अ, थर्टी फाइव परसेंट तो एट पॉइंट सेवन फाइव लैक्स, इतना एट पॉइंट सेवन फाइव लैक्स आपको ट्वेंटी फिफ्थ को दे देना है। मई का भी आपको एट पॉइंट सेवन फाइव लैक्स फिक्स देना है, पर जून का नहीं देना है। जून का आपको बाद में एक्चुअल बेसिस पे जब असेसमेंट होगा उतना देना है। अब उसके बाद में आप क्या करोगे, जैसे अब इस क्वार्टर का असेसमेंट करोगे, G S T R one तो आप फाइल करोगे, अ, G S T R one specially जून के इनवॉइसेस का प्लस बी टू सी के ऑल थ्री मंथ्स के इनवॉइसेस का प्लस पेंडिंग इनवॉइस का जो भी है। अब G S T R one outward supply का हमने ऑलरेडी डिस्कशन कर लिया है। नाउ अब नेक्स्ट बेटा G S T R three भी आप अपना फाइनल असेसमेंट करोगे और ट्वेंटी सेकंड ट्वेंटी फोर्थ को G S T R three भी दोगे, तो आपकी तीनों मंथ की यानी पूरे क्वार्टर की अप्रैल मई और जून इसकी आपकी लायबिलिटी सात लाख बनती है। अब ये सात लाख कैसी बनती है, थोड़ा इसके ऊपर डिस्कशन हम करना चाहेंगे। तो ये आपकी सात लाख की लायबिलिटी बनती है। अप्रैल की आपकी एक्चुअल टैक्स आपने जब असेस किया पूरे क्वार्टर का, क्योंकि ये तो आपको करना ही पड़ेगा, तो आपने असेस किया तो पंद्रह लाख था, मई का बीस लाख था और जून का ट्वेंटी फाइव लैक्स था, ऐसे सिक्सटी लैक्स की लायबिलिटी आपकी बनी है। तो ये जो सिक्सटी लैक्स की लायबिलिटी आपकी बनी है, लेस पूरे क्वार्टर का आईटीसी आपके पास ट्वेंटी फाइव लैक्स था, यानी आपको कैश लेजर से देना था थर्टी फाइव लैक्स, तो ये थर्टी फाइव लैक्स कैश लेजर से देना था, जिसमें से आप ऑलरेडी पे कर चुके थे सेवनटीन पॉइंट फाइव। सर ये सेवनटीन पॉइंट फाइव कहां से आया? तो बेटा आपने यहाँ पे फिक्सम मेथड में एट पॉइंट सेवन फाइव, एट पॉइंट सेवन फाइव ऐसे सेवनटीन पॉइंट फाइव जो है आपने फिक्सम मेथड में पे किया, तो आपका नेट कितना पेबल आया सेवनटीन पॉइंट फाइव। तो ये नेट सेवनटीन पॉइंट फाइव आप, आपको पे कर देना है और वो ड्यू डेट को यानी ट्वेंटी सेकंड और ट्वेंटी फिफ्थ को आपको पे कर देना है। अगर आपने सेवनटीन पॉइंट फाइव ड्यू डेट को पे नहीं किया तो आपके ऊपर इंटरेस्ट लगाया जाएगा और वो इंटरेस्ट एटीन परसेंट पर एनम से लगाया जाएगा, क्योंकि ये आपका फाइनल असेस टैक्स था और ये आपने पे नहीं किया पूरे क्वार्टर का।
और वो इंटरेस्ट चालू होगा अगर आपकी ड्यू डेट ट्वेंटी सेकेंड होगी तो ट्वेंटी थर्ड से, और ट्वेंटी फोर्थ अगर ड्यू डेट होगी तो ट्वेंटी फिफ्थ से इंटरेस्ट चालू होगा till the date of payment. तो ये हमने एक जनरल प्रोविजन देखी, पर अब मैं माइक्रो लेवल पे जाऊंगा। ये माइक्रो लेवल पे अगर समझा तो ठीक, नहीं तो ओके इग्नोर इट, पर मैं कहूंगा कि ये समझ लो एट फाइनल लेवल, ठीक है। आप इंटर लेवल पे होगे तो ठीक है, जितना समझा इट्स ओके। तो अब यहां पे देखिए, जहां तक देखा जाए माइक्रो लेवल पे तो आपकी टोटल तीन महीने की, यानी अप्रैल मई जून फिफ्टीन लैक्स, ट्वेंटी लैक्स और ट्वेंटी फाइव लैक्स, ऐसे सिक्सटी लैक्स आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी थी। और आपका आईटीसी अगर मैं, क्योंकि मैं पूरा असेस कर रहा हूं, तो आईटीसी आपका अप्रैल का पांच लाख, आठ लाख और बारह लाख, ऐसे आपका टोटल आईटीसी जो था पच्चीस लाख था, जिसका हमने क्रेडिट लिया। हमने टोटल पे तो देख लिया, अब थोड़ा हम अब माइक्रो लेवल पे जाते हैं। तो अब देखो क्या हुआ, अप्रैल का आपका आपने जब असेस किया तो आपकी नेट टैक्स पेएबल दस लाख आया, मई का आपका बारह लाख आया। मैं पहले स्पेशली दो मंथ का लेना चाहूंगा क्योंकि वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो आपको के कितना पे करना था दस लाख एक्चुअल बेसिस पे, और मई का कितना पे करना था बारह लाख। लेकिन आपने फिक्सम मेथड में कितना पे किया एट पॉइंट सेवन फाइव, एट पॉइंट सेवन फाइव कहां से आया भाई? तो ये हमने एट पॉइंट सेवन फाइव, एट पॉइंट सेवन फाइव पे किया फिक्सम मेथड में। तो अब आपका डिफरेंस कितना आया, डिफरेंस वन पॉइंट टू फाइव और थ्री पॉइंट सेवन फाइव। तो सवाल ये आ जाता है कि क्या ये वन पॉइंट टू फाइव या थ्री पॉइंट सेवन फाइव जो है, क्या इसका हमें कोई इंटरेस्ट देना पड़ेगा, क्योंकि हमने तो पे कम पे किया। तो बेटा फिक्सम मेथड में, आई रिपीट, फिक्सम मेथड में आपको इसका कोई भी इंटरेस्ट देने की जरूरत नहीं इस डिफरेंस पे, क्योंकि गवर्नमेंट ने जो बोला था हमने पे किया, वो थर्टी फाइव परसेंट या सेकंड ऑप्शन में हंड्रेड परसेंट, हमने जो गवर्नमेंट को बोला था हमने पे किया, हम इंटरेस्ट इसका देंगे नहीं। इन शॉर्ट आपको ये इंडिविजुअल मंथ के डिफरेंस वगैरह आते तो उसका इंटरेस्ट देने की जरूरत नहीं है। लेकिन आपने जो फाइनल असेस किया सेवनटीन पॉइंट फाइव, ये सेवनटीन पॉइंट फाइव जो है यहाँ पे ये पे नहीं किया ड्यू डेट को बाईस से चौबीस को, तो आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। अब बेटा एक ऑप्शन और लेता हूं, समझ लो आपकी जो केस टू एक छोटी सी है कि केस टू आपकी टोटल टैक्स लाइबिलिटी तीस लाख थी, यानी ये टोटल पे लेता हूं तो समझने में आसान होगा। देखो समझो तो ठीक है, पर यहाँ पे टोटल टैक्स लाइबिलिटी तीस लाख थी, जिसमें से आपका आईटीसी जो है तीनों मंथ का पंद्रह लाख था, नेट आपको पंद्रह पेएबल था। आपने फिक्सम मेथड में सेवनटीन पॉइंट फाइव पे किया है, फिक्सम मेथड में एट पॉइंट सेवन फाइव और एट पॉइंट सेवन फाइव, यानी आपने सेवनटीन पॉइंट फाइव पे किया है, ठीक है। तो आपने एक्सेस पे कर दिया क्योंकि आपको एक्चुअल देना था पंद्रह, ओके, लेकिन आपने सेवनटीन पॉइंट फाइव पे कर दिया, तो आपने एक्सेस पे कर दिया। तो सर ये एक्सेस पे किया तो इसका क्या होगा? तो ये आपको इसका रिफंड क्लेम करना पड़ेगा, ये नेक्स्ट मंथ में कैरी नहीं होता है दोस्तों। चलिए ये मैंने जस्ट आपका दिमाग में क्वेश्चन आ सकता है इसलिए ये ऑप्शन ले लिया। ये तो था बेटा यहाँ पे फिक्सम मेथड। अगर आप यहाँ पे, अ, S M method, self assessment method follow करते हैं तो सबसे पहले तो सेल्फ असेसमेंट मेथड में क्या होगा कि आपको लास्ट क्वार्टर या लास्ट मंथ को लेना ही नहीं पड़ेगा।
आपको एक्चुअल बेसिस पे असेसमेंट करना पड़ेगा। जैसे अप्रैल का जो भी आपका B to B plus B to C supply है, तो आपका जो एक्चुअल टैक्स आता है आपको थ्री बी वगैरह में नहीं देना है, आपको एक जस्ट ब्लैंक पेपर लेना है, अपना एक्चुअल टैक्स इनवॉइस के बेसिस पे निकालना है। आपको लगता है कि इतना आपको आईटीसी मिलना चाहिए, तो आपने सेल्फ असेसमेंट मेथड पे ट्वेंटी माइनस फाइव यानी नेट जीएसटी पेबल फिफ्टीन लैक्स आया, वो ट्वेंटी फिफ्थ को पे कर दिया। वैसे ही आपने सेकंड मंथ का मई का जो भी आपका एक्चुअल टैक्स आपने सेल्फ असेस किया, लेस आईटीसी दस लाख रुपए, नेट जीएसटी आपने बीस लाख रुपए पे कर दिया ट्वेंटी फिफ्थ जून को। और जून का तो अभी नहीं करना है, जून का तो आप जब फाइनल असेसमेंट करोगे उसमें ही आ जाएगा। तो चलिए आपकी टोटल टैक्स लायबिलिटी 70 लैक्स आई। अब ये 70 लैक्स कैसे आई? तो आपका अप्रैल का 20 लाख जो हमने ऑलरेडी देखा, मई का 30 लाख जो हमने ऑलरेडी देखा। देखो अप्रैल का 20 लाख आपने असेस किया था, 30 लाख असेस किया था, तो यहाँ पे 30 लाख और कि जून का 20 लाख जो अभी फाइनल असेसमेंट में होगा, लेस आईटीसी यानी आपका 15 15 20 और आईटीसी आपके 5 प्लस 10 प्लस 10 यानी ऐसे 25 लाख का आईटीसी, तो टोटल आपका 70 लैक्स हुआ। ओके, 70 माइनस आईटीसी आपका 25 लैक्स हुआ, यानी आपका पेबल कितना आया बेटा 45 लैक्स आया। उसमें से ऑलरेडी आपने यहाँ पे पे कर दिया बाय सेल्फ असेसमेंट मेथड, कितना पे कर दिया आपने ऑलरेडी 25 तारीख को 15 लाख प्लस यहाँ पे 20 लाख यानी 35 लाख रुपए ऑलरेडी पे कर दिया आपने। तो आपकी लायबिलिटी यहाँ पे गलती से नहीं ला गया, आपकी लायबिलिटी बेटा 10 लाख रुपए आएगी और ये 10 लाख रुपए आपको पे करना पड़ेगा ड्यू डेट को। अगर ये 10 लाख रुपए आपने ड्यू डेट को पे नहीं किया तो वो केस में आपको इंटरेस्ट लगेगा और इंटरेस्ट 18% पर एनम ड्यू डेट के डेट नेक्स्ट डे से चालू होगा। ये तो हमने ब्रॉड लेवल पे देख लिया, थोड़ा अब माइक्रो लेवल पे एक पॉइंट आपको एक्सप्लेन कर देना चाहूंगा। चलो यहाँ पे देखो अप्रैल का 20 लाख था, 5 लाख नेट 15 लाख था और हमने वो 15 लाख यहाँ पे पे भी कर दिया था, तो हमारा मैच हो गया। 30 लाख था और वो ती-, 30 में से 10 माइनस 20 जो था, आप हमने 20 पे भी कर दिया नील, तो हमारा कोई डिफरेंस नहीं आया। पर कोई रीजन के वजह से, अब ध्यान सुनना, कोई रीजन के वजह से यहाँ पे डिफरेंस आ जाए, कोई रीजन के वजह से <coughs> यहाँ पे डिफरेंस आ जाए। कभी-कभी क्या होगा कि हमने जो सेल्फ असेसमेंट किया और कि उसमें कुछ, अ, आईटीसी कंसीडर ज़्यादा कर लिए या कुछ इनवॉइसेस हमने कंसीडर नहीं किए, ऐसा कभी मिस्टेक हो जाती है। और अगर डिफरेंस अराइज हो जाता है तो ये डिफरेंस पर आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा, ये डिफरेंस पे इंटरेस्ट देना पड़ेगा। और इंटरेस्ट आपको जो है यहाँ 26 तारीख से, यानी आपने अप्रैल का जो मई को दिया था तो 26 तारीख से इंटरेस्ट पे, पे करना पड़ेगा till the date of payment. तो बेटा यहाँ पे फिक्सम मेथड और सेल्फ असेसमेंट मेथड में क्या डिफरेंस है? माइक्रो लेवल पे, माइक्रो लेवल पे यह है कि फिक्सम मेथड में इंडिविजुअल मंथ के असेसमेंट में डिफरेंस आता है तो आपको इंटरेस्ट देने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो फिक्स अमाउंट पे कर रहे हो। लेकिन सेल्फ असेसमेंट मेथड में आपको इंडिविजुअल मंथ के इसमें खुदा ना खास्ता यानी कहीं कोई रीजन की वजह से यहाँ पे डिफरेंस आ जाए तो वो केस में आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। ये भी एक तरह की अनड्यू हार्डशिप है, पर कुछ नहीं कर सकते। तो आपको तीन केसेस है इंटरेस्ट की, मैं यहाँ बहुत इंपॉर्टेंट है डिस्कस करना चाहूंगा। देखो अगर आपने ड्यू डेट को पे कर दिया, अगर आप देखो यहाँ पे सभी इंटरेस्ट की केसेस समराइज करता हूं, आपने ड्यू डेट को फिक्स अप मेथड में पे कर दिया तो इंटरेस्ट नहीं लगेगा। उसके बाद में आपने फाइनल असेसमेंट में जो भी आपकी लायबिलिटी आई फिक्सअप मेथड में, ये आपने पे कर दिया तो आपको इंटरेस्ट नहीं लगेगा, लेकिन आपने ये 17.5 ड्यू डेट को नहीं पे किया तो आपको इंटरेस्ट लगेगा 18% पर एनम में। और आपने अगर ये जो 8.75 ड्यू डेट को नहीं पे किए तो वहां पे इंटरेस्ट लग सकता है, और उसके बाद में डिफरेंस आता है तो यहाँ इंटरेस्ट नहीं लगेगा। लेकिन सेल्फ असेसमेंट मेथड में, चलो स्टेप बाय स्टेप चलते हैं। आपने अगर ये ड्यू डेट को पे किया तो इंटरेस्ट नहीं लगेगा, लेकिन अगर आपने ये ड्यू डेट को पे नहीं किया तो इंटरेस्ट लगेगा। ये तो दोनों मेथड में लगेगा। ड्यू डेट को जो 25 तारीख है आपने पे नहीं किया तो वो फिक्सअप मेथड हो या सेल्फ असेसमेंट मेथड हो, दोनों में इंटरेस्ट लगेगा। अगर दे दिया तो ठीक है। यहाँ पे उसके बाद में यहाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर आपके फाइनल असेसमेंट में इंडिविजुअल मंथ का डिफरेंस आ जाता है तो सेल्फ असेसमेंट मेथड में वहां इंटरेस्ट देना पड़ता है, जो फिक्स मेथड में देने की जरूरत नहीं है। और आपका जो फाइनल असेसमेंट में जो लास्ट टैक्स आता है, अगर आपने 20 या 24 तारीख को नहीं दिया तो वहां आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। तो ये एक बेटा मैंने चार्ट में टेबल में यहाँ पे सॉर्ट सॉल्व करके दिया है। Okay, interest liability on final assessment, यानी जब आप 22 या 24 तारीख को यहाँ पे फाइनल असेसमेंट करोगे तो आपकी इंटरेस्ट लायबिलिटी क्या होगी। तो देखो यहाँ पे मंथली पेमेंट करते वक्त, मंथली पेमेंट करते वक्त आपने ट्वेंटी फिफ्थ को पे कर दिया, फिर वो फिक्सअप मेथड हो या सेल्फ असेसमेंट मेथड हो तो वो केस में इंटरेस्ट नहीं लगेगा। लेकिन मंथली पे करते वक्त 25 तारीख को आपने अगर कुछ शॉर्ट पेमेंट कर दिया, नॉट पेड बाय ट्वेंटी फिफ्थ, तो आपको दोनों मेथड में, फिक्सअप मेथड हो या सेल्फ असेसमेंट मेथड हो, आपको 18% इंटरेस्ट तो देना पड़ेगा। फिर final tax liability, final tax liability में आपके फिक्सअप मेथड और सेल्फ असेसमेंट मेथड में आपने दो मंथ का टैक्स सही ढंग से दिया है, जितना चाहिए था उतना पूरा दे दिया है, तो आपको इंटरेस्ट नहीं लगेगा। लेकिन फिक्सअप मेथड में अब यहां पे मोस्ट इंपॉर्टेंट डिफरेंस है। फिक्सअप मेथड में ध्यान से सुनिएगा, पहले दो महीने की लायबिलिटी आपकी हायर थी, फिक्सअप मेथड में हायर थी, देखो डिफरेंस आया था फिक्सअप मेथड में हायर थी, और आपने जो पे किया ओके पहले दो मंथ का वो कम फिक्सअप मेथड से 8.75 पे किया, जबकि लायबिलिटी आपकी 10 लाख थी, तो वो केस में जो डिफरेंस आएगा उसमें आपको इंटरेस्ट नहीं देना पड़ेगा। एक्चुअल आंसर नहीं लाना चाहिए बेटा, ये ऊपर नीचे हो गया, ये वाला पार्ट जो है ये नीचे आना चाहिए, ये नीचे आना चाहिए। चार्ट में आपको करेक्ट करके मिल जाएगा, जो चार्ट आप जहां से डाउनलोड करोगे तो उसमें करेक्ट करके मिल जाएगा, ठीक है। तो ये केस में यहाँ पे नील आएगा। फिक्सअप मेथड में डिफरेंस भी आया तो कोई लायबिलिटी नहीं, लेकिन सेल्फ असेसमेंट मेथड में अगर आपकी liability actual month wise higher आती है और आपने जो सेल्फ असेस किया वो कम पे किया होगा तो वहां आपकी लायबिलिटी आएगी और वो 18% पर एनम से आएगी, ठीक है। आई होप यू अंडरस्टूड। और जब आप फाइनल टैक्स लायबिलिटी करते हो, जैसे 17.5 लैक्स था या इधर यहाँ पे 10 लाख रुपए था फाइनल टैक्स लायबिलिटी, ये आपने ड्यू डेट को नहीं दिया तो आपको इंटरेस्ट लगेगा और वो 18% पर एनम से इंटरेस्ट लगेगा, ठीक है। तो ये हमने देखा इंटरेस्ट लायबिलिटी यहाँ पे क्लियर। अब एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे कि मैनर ऑफ ऑप्टिंग, आपको कंपोजिशन स्कीम ऑप्ट करना है तो कंपोजिशन स्कीम आप फाइनेंशियल ईयर में कभी भी ऑप्ट कर सकते हो, यानी थ्रू आउट द ईयर आप कभी भी ऑप्ट कर सकते हो। Registered person can opt for any quarter for first day of the second month of preceding quarter to the last day of first month of first quarter. अब मैं थोड़ा आपको इसको डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन में बताना चाहूंगा। जैसे जनवरी, फरवरी और मार्च में, आई रिपीट, जनवरी, फरवरी और मार्च में आपकी कंपोजिशन स्कीम नहीं थी और आप अप्रैल में और जून में कंपोजिशन स्कीम ऑप्ट करना चाहते हो, यानी ये क्वार्टर में आप ऑप्ट करना चाहते हो, सॉरी कंपोजिशन नहीं, या क्यूआरएमपी स्कीम, ये क्यूआरएमपी स्कीम आप, आप ऑप्ट करना चाहते हो ये क्वार्टर में। तो अगर आप ये क्यूआरएमपी स्कीम यहाँ पे ऑप्ट करना चाहते हो, लास्ट क्वार्टर में नहीं था, तो आपको ऑप्ट करने का एप्लीकेशन कब देना पड़ेगा? तो इस क्वार्टर के स्टार्ट होने के दो महीने पहले, यानी आपके पास ऑप्शन कब है, आप यहाँ फेब में कभी भी ये दो महीने पहले एप्लीकेशन दे सकते हो, ओके, कि भाई मुझे नेक्स्ट क्वार्टर में क्यूआरएमपी स्कीम लेना है, या फिर ये क्वार्टर चालू भी हो गया होगा तो डरो मत, आप क्वार्टर चालू भी हो गया पर इस क्वार्टर में आपको अप्रैल और टाइम दिया है, यानी आप 30 अप्रैल के, यानी इस क्वार्टर के फर्स्ट मंथ भी आप ले सकते हो, यानी आपके पास तीन महीने, तीन महीने कैसे, क्वार्टर स्टार्ट होने के दो महीने पहले या क्वार्टर स्टार्ट हो गया होगा तो भी अप्रैल 30 अप्रैल के पहले अगर आप यहाँ पे अप्लाई कर देते हो फॉर क्यूआरएमपी स्कीम तो आपको मिल जाएगी। इज इट क्लियर? यहाँ पे तो दो महीने पहले या इस क्वार्टर का पहला महीना तब तक आप ऑफ कर सकते हो, लेकिन अगर अप्रैल निकल गया तो फिर ये क्वार्टर आपको छोड़ देना पड़ेगा, आपको नेक्स्ट क्वार्टर के लिए ही जाना पड़ेगा। ओके, और बेटा फर्स्ट जनवरी में यहाँ पे ये जो कंपोजिशन स्कीम थी ये कुछ लोग ऑटो माइग्रेट हो गए, यानी क्योंकि मैंने पहले ही कहा था कि भाई क्वार्टरली पेमेंट पहले से फैसिलिटी थी, तो कुछ लोग ऑटो माइग्रेट हो गए, कुछ लोगों को यहाँ पे अप्लाई करना पड़ा माइग्रेशन के लिए, तो मैंने इसका एक टेबल यहाँ पे दिया है। ये आपका एग्जाम के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं, पर मेन इंपॉर्टेंट बातें सारी हमारी डिस्कस हो चुकी है। तो ये रिवीजन में जितना पॉसिबल था, जितना डिटेल में पॉसिबल था बेटा, मैंने ये रिवाइज किया। सो आई होप आपको ये रिवीजन बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। और नेक्स्ट मैं ये कहना चाहूंगा, एग्जाम अच्छे से दो, ऑल द बेस्ट। यस, आप बहुत यहाँ पे, आ, यहाँ पे लकी हो कि आपको इस बार टाइम भी मिला, तो ऑल द बेस्ट बेटा। यस, क्यूआरएमपी स्कीम हमने बहुत अच्छे से रिवाइज किया है, इसको फटाफट देख लेना। Thank you, thank you to all of you.